Namaskar doston, अगर आपका पाचन तंत्र कमज़ोर है, अगर आपका पेट कमज़ोर है, आपको डिस्पेप्सिया की समस्या है, हमेशा गैस बनती रहती है, यहाँ पर दर्द होता रहता है, कभी यहाँ पर, कभी यहाँ पर, कभी यहाँ पर, और गैस डकार आती रहती है, acidity की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, कभी होती है कभी नहीं होती, लेकिन ये प्रॉब्लम बनी सी रहती है। तो अगर आपका पेट खराब रहता है तो आज मैं आपको सबसे बेस्ट Homeopathic Combination के बारे में जानकारी दूंगा। मेरा NARC Combination, इस कॉम्बिनेशन को लेने से आपका पेट बहुत अच्छे से साफ होगा, आपको acidity की प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होगी, गैस नहीं बनेगी, अपच नहीं होगी और साथ ही साथ आपका पाचन तंत्र भी बहुत मजबूत हो जाएगा, बहुत इम्प्रूव करेगा और आप जो खाएंगे वो अच्छे से पचेगा और आपके शरीर में लगेगा। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हाँ, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं। मैं ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूं और मेरा ईमेल आईडी kirtivikramsinghparihar@gmail.com है, तो वहां पर जाके आप मुझे मेल कर सकते हैं। इसके अलावा मैं कहीं पर भी किसी को भी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट नहीं देता हूं, ना ही कोई ऑनलाइन प्रिस्क्रिप्शन सिस्टम है। तो कई बार मैसेज सेक्शन में एक फेक अकाउंट से मैसेज आता है, नंबर भी लिखा रहता है, बोलते हैं इस नंबर पर संपर्क करें या दवा मिल जाएगी, ऐसा कुछ भी मैसेज आपको दिखे तो वो फेक है। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों, अपच की समस्या, Indigestion की समस्या या डिस्पेप्सिया, ये एक ही चीज़ है, तीनों ही बातें एक ही हैं, तीनों ही नाम एक ही है। तो अगर आपको डिस्पेप्सिया की प्रॉब्लम होती है तो मोस्टली गैस बनती है और जब गैस बनती है तो हमें पेट में दर्द होता है, कभी नीचे, कभी ऊपर, कभी यहाँ, कभी दाएं, कभी बाएं, तो दर्द जो है वो बना सा रहता है और फिर सुबह होता है, कभी शाम होता है। तो मतलब आपको अगर हो रहा है तो आप पता है कि मैं क्या बोल रहा हूँ। तो उसके साथ साथ आपको डकारें आएंगी और कभी भी थोड़ा सा खाना खाएंगे तो पूरा पेट फूल जाएगा, गैस बनने लगेगी, कभी उल्टी सी लगेगी, कभी दस्त भी होगी, कभी पेट अच्छे से साफ नहीं होगा। अगर ये सब समस्याएं बनी रहती हैं, आपको फंक्शनल डिस्पेप्सिया की प्रॉब्लम है। और फंक्शनल डिस्पेप्सिया का मतलब ये है कि जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर बोलते हैं यार सिर्फ गैस है और कुछ नहीं है। पूरे जांच करा लेते हैं, आपका सोनोग्राफी करा लेते हैं, पूरे ब्लड टेस्ट करा लेते हैं, सब कुछ करा लेते हैं और उसके बाद पता चलता है कि आपको कोई भी समस्या नहीं है, लेकिन गैस तो बन रही है, पेट साफ नहीं हो रहा, आपका जो पाचन तंत्र है वो बहुत कमज़ोर हो गया है, तो आपको एक कॉम्बिनेशन, homeopathic Combination यूज़ करना चाहिए। ये कॉम्बिनेशन अभी कुछ महीनों से, लगभग चार पाँच महीनों से मैं अपने क्लिनिक में अपने पेशेंट्स को दे रहा हूँ। इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। लगभग अगर मान लीजिए कि मैंने सौ पेशेंट को ये मेडिसिन दी है तो लगभग सेवेंटी परसेंट पेशेंट को बहुत आराम लगा है, दस परसेंट पेशेंट को थोड़ा आराम लगा है और दस बारह परसेंट पेशेंट को, वो तो होता ही है कि हर मेडिसिन सबके लिए सूट नहीं करती, तो दस बारह पेशेंट परसेंट पेशेंट को आराम नहीं लगा, तो फिर दूसरी मेडिसिन मैंने दी। लेकिन ये कॉम्बिनेशन इतना इफेक्टिव है कि लगभग सेवेंटी टू एट्टी परसेंट पेशेंट को आराम लगता है और बहुत आराम लगता है। तो आप ये मेडिसिन, ये कॉम्बिनेशन ज़रूर ट्राई करके देखें। अगर आपको अपच की समस्या है, आपका पेट अच्छे से साफ नहीं होता और आपका पाचन तंत्र कमज़ोर है, तो मेडिसिन इसमें चार डली हुई है इस कॉम्बिनेशन में, एन ए आर सी। तो आपको नाम से एन ए आर सी मैंने इसलिए लिखा क्योंकि इनिशियल नाम है, हर मेडिसिन के इनिशियल्स को उठा के मैंने एन ए आर सी combination बनाया हुआ है। तो N for nux vomica, nux vomica सबसे पहली मेडिसिन इस कॉम्बिनेशन में मिली हुई है। सबसे पहले हम जानते हैं कि इसमें मेडिसिन कौन-कौन सी मिली हुई है। तो नक्स वोमिका इस कॉम्बिनेशन में सबसे पहली मेडिसिन है और नक्स वोमिका Indigestion के लिए, डिस्पेप्सिया के लिए होम्योपैथी में सबसे बेस्ट मेडिसिन है, सबसे बेस्ट मेडिसिन है। कभी आपको मोशन ज़्यादा होते हैं, कभी लूज मोशंस हो जाते हैं, कभी कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, जब भी थोड़ा सा खाते हैं तो पेट फूल जाता है। आप नॉनवेज खाने के शौकीन हैं, आप अल्कोहल पीने के शौकीन हैं, समय पे सोने के शौकीन नहीं हैं, <laughs> मतलब देर रात में आप आ, सोते हैं, मोस्टली सेडेंट्री लाइफ जीते हैं, जो कि आजकल सेवेंटी टू एट्टी परसेंट लोग जीते हैं। तो आप अगर आपकी लाइफ स्टाइल बहुत ख़राब है और उसके कारण आपका पेट ख़राब होते जा रहा है, आप बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े होते जा रहे हैं, मतलब लगभग आजकल के ज़माने में जो पेट की समस्या होती है सब सिम्टम्स नक्स वोमिका से मिलते हैं। तो नक्स वोमिका तो हर पेट का कॉम्बिनेशन अगर आप बनाएंगे तो आपको नक्स वोमिका डालना होगा। तो नक्स वोमिका इसमें थर्टी सी एच पोटेंसी में मिली हुई है, सबसे बेस्ट homeopathic medicine है पेट की समस्याओं के। दूसरी मेडिसिन एन और फिर उसके बाद ए, ए फॉर एसाफोटिडा। एसाफोटिडा मतलब हींग। दोस्तों हींग मोस्टली घर पे हमेशा यूज़ होती है और आप जानते ही हैं कि हींग का सेवन करने से acidity में बहुत आराम लगता है। हालांकि हींग एसाफोटिडा अगर आप डाइल्यूशन में लेंगे थर्टी सी एच पोटेंसी में तो आपको acidity और गैस फॉर्मेशन कम होगा। तो मोस्टली अगर गैस कम बनेगी, acidity की प्रॉब्लम कम होगी, तो आपको पेट में दर्द नहीं होगा, अपच की समस्या नहीं होगी। तो मोस्टली ये acidity और गैस को ठीक करती है। तो एसाफोटिडा हमने थर्टी सी एच पोटेंसी में इस कॉम्बिनेशन में मिलाया हुआ है, नक्स वोमिका थर्टी, एसाफोटिडा थर्टी। और तीसरी मेडिसिन है रोबिनिया थर्टी। रोबिनिया भी गैस और acidity के लिए सबसे बेस्ट मेडिसिन है।
बार बार डकारें आती हैं, खट्टी डकारें आती हैं, जलन होती है, acidity की प्रॉब्लम होती है, पेट साफ नहीं होता और दर्द कहीं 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 बना रहता है, तो रोबिनिया बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो रोबिनिया भी थर्टी सी एच पोटेंसी में इस कॉम्बिनेशन में मिला हुआ है। और लास्ट मेडिसिन है कार्बोवेज। दोस्तों कार्बोवेज अगर ऊपर की तरफ आप गैस चढ़ती है बहुत ज़्यादा और बहुत ज़्यादा डकारें आती हैं और दर्द बना रहता है, कमज़ोरी सी लगी रहती है, हमेशा वीकनेस, हमेशा डलनेस सी हो, तो कार्बोवेज बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। कार्बोवेज भी आपको थर्टी सी एच पोटेंसी में इस कॉम्बिनेशन में मिलाना है। तो आपको नक्स वोमिका थर्टी, कार्बोवेज थर्टी, एसाफोटिडा थर्टी और रोबिनिया थर्टी ये होम्योपैथिक शॉप से लेके आना है। डब्ल्यू एस आई, डॉक्टर रेकवेक या एस बी एल या कोई भी अच्छी कंपनी की आप थर्टी एम एल फाइल में लेके आइए। वहीं से एक हंड्रेड एम एल की खाली सीसी मिल जाती है, तो आप बोलेंगे कि ड्रॉपर वाला खाली सीसी हंड्रेड एम एल की दे दें तो वो दे देंगे। अब आपको घर पे ये चार सीसी लेके आना है, साथ में एक हंड्रेड एम एल की खाली सीसी लेके आना है और बराबर मात्रा में मिलाना है। थर्टी थर्टी एम एल मिलाने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ दस दस एम एल मिला लीजिए। दस एम एल आप एसाफोटिडा थर्टी डाल दीजिए पहले, वो हंड्रेड एम एल की मान लीजिए ये खाली सीसी है तो दस एम एल एसाफोटिडा डाल दीजिए थर्टी। उसके बाद आप दस एम एल कार्बोवेज डाल दीजिए, दस एम एल आप नक्स वोमिका डाल दीजिए और दस एम एल ही आप रोबिनिया थर्टी डाल दीजिए। अब आपको बस इसका ड्रॉपर लगाना है। मान लीजिए मेरे हाथ में अगर वो सीसी है तो ड्रॉपर लगाना है और ढक्कन बंद करना है और इसे अच्छे से हिला लेना है। लिख देना है NARC Combination और नीचे गैस, acidity, Indigestion, Constipation भी लिख देना है और घर पे रख लेना है। अब इसका इस्तेमाल करना है। अगर आपको हमेशा ये प्रॉब्लम रहती है तो आप दो बूंद सुबह पिएं, दो बूंद दोपहर में पिएं और दो बूंद रात में पिएं। ये मेडिसिन आप कम से कम एक महीने तक लीजिए, आराम लगे तो इसे तीन से चार महीने कंटिन्यू करें। हालांकि अगर आपने टेन टेन एम एल में डाला है तो लगभग फोर्टी एम एल बन चुका है ये कॉम्बिनेशन और फोर्टी एम एल लगभग दो तीन महीने आराम से चल जाएगा। अगर आपको मान लीजिए कुछ अप, आपने कुछ खा लिया, अपच हो गई बहुत ज़्यादा, तो दो दो बूंद हर पाँच पाँच मिनट में ये पी लेंगे दो तीन बार, तो आपकी acidity की प्रॉब्लम में तुरंत आराम लगेगा। जो पेट फूला हुआ है वो तुरंत ठीक हो जाएगा। तो इसे एज एक्यूट मेडिसिन और as a chronic medicine और सब एक्यूट मेडिसिन तीनों तरह से ही आप इसका उपयोग कर सकते हैं। घर पे ये NARC Combination ज़रूर रखें, बहुत ही इफेक्टिव ये मेडिसिन है और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। Homeopathic medicine Nux vomica, Robinia, Carbo veg और एसाफोटिडा, ये चारों ही मेडिसिन आपके पेट के लिए बहुत अच्छी है और ज़रूर आप इनका कॉम्बिनेशन बना के अपने घर पे रखें, अपनी पेट की समस्याओं से बचें, और अगर आपको अपच, डिस्पेप्सिया या Indigestion की समस्या होती है तो इसका उपयोग आपको ज़रूर करना चाहिए। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much, bye.